दूस्तों स्वागत करता हूं आप स्पिका फिर से एक नया दिन और एक नया ब्लॉग के साथ और अभी ज़र सुबह के सारे 5-6 बजे के लगबग का समय है और आज की ब्लॉग की जो स्टार्टिंग होती है हमें इसे करने वाले हैं फिलाल तो सुबह सुबह का जो टाइम होत है मौसम और उस मौसम में सबसे ज्यादा नींद आती है तो यहां पर एक खुद में बहुत बड़ा चैलेंज होता है नींद को खतम करके उससे बाहर उठना तो चलते हैं और फ्रेसों के अपनी जो आज की कार्य है उसको स्टार्ट करते हैं प्लस साथ में जो भी टार्गे अभी-भी मुझे दो लाइन याद आ रहा है जिसके साथ आज की ब्लॉग को मैं स्टार्ट अप करना चाहूंगा कि नींग से इतना भी ब्यार मत करो कि जिन्दगी खुआब बन जाए तो इसी के साथ में स्टार्ट करते हैं आज की स्टार्टी ब्लॉग को आपर चलते हैं अपने काम करने की योड़ साथ में हैं लेकिन उससे पहले चैनल पर जो लोग नहीं है वो चैनल को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें और डॉन फोर्गेट तो प्रस्टाबाइल लाइकन फोरगेटिंग नोटिफिकेशन तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के आज करें मैं आज मैं आ आज करें सेर का याइकन तो झाल जाज़ां के वोड़र खाम करेंージ पींटता हैं आज करें सेर के व교 से बचितों नहीं हैं आढक रखा़ेशन पोर बगां पोर्श्बर म editor कि अब जो पर बनाव हो अब प्रता सब के बीच 32 परदा तेक है हो गया है तो फाइनली दोस्तों अभी हमारा जो आप्शनल है वो कम्प्लीट हो चुका है और अभी आप्शनल के दौरान क्लास करने के दौरान मैंने वीडियो इसलिए नहीं सूट किया क्योंकि सेम फोन में मुझे क्लास करना था तो फाइनली ऑप्शनल का आज पहला क्लास था और मैं जैसा कि मैं बता दूँ पहले भी मैं बता चुका हूँ अपने चैनल के माद्यम से कि मेरा ऑप्शनल हिंदी साहित के है जिसमें लगवख आपको 156 to 160 वीडियोज अबलेबल हैं और वो क्लास करने हैं UPC में other optional subjects भी होते हैं जो कि आपके interest के उपर depend करते हैं UPC के द्वारा कुछ subjects के list बनाई गए हैं जिसमें से आप अपने optional को select कर सकते हो आज मैं बात करने वाला हूँ हिंदी साहित्य के option के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं फिर ब्लॉकों करते हैं तो जैसा कि मैं आपको बतादू पहले मेरे सामने notes पड़ा हुआ जो कि मैंने आज first class में सबसे पहले से बनाया था इसमें मैं आप लोगों को बतादू की आपको साहित्य के बारे में knowledge दिया जाएगा साहित्य क्या होता है साहित्य का मतलब होता है सहजोर हित्य यानि सामुहिक हित्य की जो भावना होती है वो साहित्य कहलाता है एक बेसिक इसका डेफनिशन है लेकिन जेनरली आज के क्लास में मैंने ये भी सीखा कि साहित्य कहते किसको है तो समाने तक तीन गुन अपने अंदर विद्यमान रखता हो उसे साहित कहते हैं पहली जो गुन होती है, वो क्या होती है तो सर्व हित यानि कि सभी के हितों की भाबना जैसे कि अगर एक कहानी के माध्यम से लोगों को यह बताया जाए कि समाज में जैसे बेटी पढ़ाओ का बेटी पढ़ाओ, किस तरीके से उनको मतलब सोसाइटी में एक लेवल पे ले जाया जाए, उनको घर में ना रखा जाया, तो इस तरीके की बहुत सारी अपनी कहानिया सुनी होंगी, तो ये कहानी क्या देश्य है इस कानिका ताकि समाज का हित्त हो ठीक है तो इस तरीके के साहित्य होते है ठीक है तो पहला गुन तो यह है दूसरा कुन क्या है इसमें तो दूसरा कुन यह होता है कि रमनियता रमनियता का अर्थ होता है सौंदर्य ठीक है उसका वास होता है उसे साहित्य कहते हैं और तीसरा होत है कि अर्थ और सब्द दोनों में प्रतियस्पर्दा हो आपसी प्रतियस्पर्दा हो यह तीन गुन अगर विद्यमान रहे तो उसे हम साहित कहते हैं तो बेसिकली इन सब हमारा हिंदी साहित था तो आज का टार्गेट तो कंप्लीट है आपको मैं पीछे दिखा दू देख लो हमारा जुलाई का स्लेवर से और साथ में पहला जो स्लेवर से वह खतम हो चुका रेस्ट अभी यह जो मैंने रखा यह सारी चीजे को कंप्लीट करना है तो चलिए चलते साल अभी तीन बजने वाला है और तीन बजने से पहले चलते हैं मार्केट क्योंकि मुझे थोड़ा भूख लगा है तो अभी दूद ले के आते हैं इसके बाद चाय बनाऊंगा और क्योंकि आज मॉर्णिंग में जो था वो मैंने कुछ बनाया नहीं था तोड़ा सा आज तो आज आक दूसे रुटीन का सा तो ओन धार ही तो नहीं दोस्तों मार्केट से मैगी लाने के बाद मैंने तोरफ चाय बनाया और मैगी मैंने बनाने के बाद फिपन मेयं दो attain 40 को दो करना है आक बा propeJamst करनेनी आपने अगर मुझे वीडियो में आपको पता और और दम complete हो चुगा था जिसके बाद मैंने सोचा था कि अब कुछ questions लगाए जाए उसके और question लगाने के दोरान ऐसे बहुत सारे मतलब problems आते हैं हो सकता है मुझे तो आ रहे थे और हो सकता है कि आपको भी आते हूं क्योंकि जब first time आपका mind questions को लेके prepared नहीं होता वो बहुत सारे book परने का habit हो चुका होता है दिमाग को लेकिन जब वो question आप बनाओगे तो आपको लगेगा कि यार वो तो मैंने पढ़ा था लेकिन वहाँ का question complete क्यों नहीं हो रहा तो उस problem के करन बहुत सारा मतलब समय का आप limitation bonding वहाँ पर मत करना कि हाँ मुझे समय इतने limited समय में बनाना है क्योंकि स्टेटिंग में frustration होता है बहुत जादा अगर question continue गलत होने लगते हैं तो यह चीज मेरे साथ लगबग लगबग हो रहा था तो finally दोस्तों अभी मैं chapter wise जो है वो कर रहा हूं यहाँ पर questions attempt और जब literally मैं बताता हूं जब आपका question मतलब लगता है कि हां सही जा रहा है सही जा रहा है लेकिन lastly लेकिन लेकिन लास्तली जब होगा कि और जो बनाया वेस मतलब mostly गलब निकल रहा है जो भी है सभी निकलता है तक तो अंदर से काफी जादा happiness होती है लेकिन अगर उती ही question मतलब negative चला जाता है तो फिर फ्रस्ट्रेशन डाइब का होगा गुस्सा आएगा थोड़ा मेरे साथ बिल्कली ही हो रहा है और starting का अभी तक मैंने total 50 question attempt किये हैं लगबख अभी 28 question order attempt करने हैं और 50 questions में से mostly अगर मैं कहूं तो मतलब average चल रहा है मेरा लेकिन जो question गलत हो जा रहा है तो अगर continue 2-3 question गलत हो जाता है जिसके करन जो question आपको आता है वो भी गलत हो जाता है तो इसको थोड़ा सा आप notice करो क्योंकि मेरे साथ तभी यह हो रहा है so finally दोस्तों मैंने जो mcq किया वो complete हो चुका है और मैंने इसका finally cross सही गलत वगड़ा भी निकाला था so total number of अगर आपको मैं question बोलूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि total number of question 74 थे जिसमें से correct हुए है मेरे 41 और wrong में मैंने दो तरीके के questions को इसमें input किया है एक जो है जिस जो की मेरा गलत हो गया दूसरा मैंने जो skip किया था question को क्योंकि आप यहाँ से देख सकते हो कि बनाने के दौरान में बहुत सारे question मैंने skip भी किये हैं यहाँ पर जैसे देख लो बहुत सारे question skip किये हैं तो इसको भी मैंने wrong के condition में डालके calculation किया total और calculate करने के बाद लगबग जो marks आ रहे हैं मेरे वह 40% 42% के लगबग के आ रहे हैं तो फाइनली अभी साम हो चुका है लगबग और साथ सारे साथ बजने वाले हैं तो चलते हैं थोड़ा सा काम है बाहर में निकलना है तो इसको भी complete करते हैं इसके बाद वापस आएंगे तो study को continue करेंगे तो फाइनली दोस्तों अभी चल रहे हैं बाहर एक सूस का जिसको एक्सचेंज करना है तो फिलाल दोस्तों अभी एक यह सूस मैंने सेलेक्ट किया है जो की अभी इसमें देखने में तो काफी अच्छा लग रहा है और कमफर्टेबल भी है मेरे कॉडिंग फिलाल भी देखते हैं एक और option है मेरे पास सो वह option भी change कर लेते हैं एक बाद चक कर लेते हैं अब दूसा सूस की वाली है और उसके बाद एक यह सूस जो है यह पसंद आ रहा है देखते हैं यह कितना कमफर्टेबल है उसके comparison में तब के लिए camera भाई यह समाँ देखते हैं हाँ camera के तरफ पांग तरो है कि अब यह तो बहुत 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 पहले पाइनल कर लेते हैं तेन आफटर रिकॉइडिंग करते हैं सबसे पहले कर लेता हूं पिर आपको गताता हूं है सो फाइनली दोस्कों अभी जस्ट जूता ले लिया और अब जा रहे है रूम पर तो क्यूंकि अब भी लेट हो चुका है अब दस सारे दस हो गया है और अभी घर पहुंचके फिर आपसे बाते करते हैं यह हमारा रोड यह हमारी सौफ्टी और अगर रोड देखके नही तो सौफ्टी और रोड का मिलन हो जाएगा सो सबसे पहले घर पहुंचते हैं यह हमारी चौक्टे भी खोटाम